हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to add Facebook leads to Google Sheets for arms industries. तो एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि मेरा आर्म्स मैन्युफैक्चरिंग का एक बिजनेस है और अपने इसी बिजनेस को प्रमोट करने के लिए मैंने फेसबुक पे एक पेज क्रिएट करके रखा है। अब जब भी इस पेज से मुझे कोई नई लीड रिसीव होती है फेसबुक लीड एड से, तो automatically सेम लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं गूगल शीट की रो में, ताकि अपनी सारी लीड्स का वहां पे एक बैकअप रख सकूं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, फेसबुक लीड एड्स और Google Sheets के बीच में कनेक्शन, एक इंटीग्रेशन बना के। अब जब भी फेसबुक पे कोई नई लीड आपको रिसीव होगी तो automatically सेम लीड की डिटेल्स आप ऐड कर सकते हैं गूगल शीट की रो में। इसमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी फेसबुक लीड एड्स और हमारी एक्शन एप्लीकेशन होगी Google Sheets. तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरा automation को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो चलिए बनाते हैं कैसा automation Google Sheets और फेसबुक लीड एड्स के बीच में कि जैसे फेसबुक लीड एड्स से कोई नई लीड आपको रिसीव होगी तो automatically सेम लीड की डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। और ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से Google Sheets और फेसबुक लीड एड्स के बीच में कनेक्शन बना के। तो चलते हैं न्यू टैब पे। आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहाँ आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे हंड्रेड फ्री टास्क ऐसे automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मिनट एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस now पे। एक्सेस now पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे, और एक नया वर्कफ्लो हमको यहाँ पे बनाना है। जैसे क्रिएट वर्कफ्लो के बटन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं ऐसे नाम देता हूं add arms industries leads to Google Sheets. आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया वर्कफ्लो बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा automation आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए आपको जानना होगा कि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब आज हम क्या करना चाहते हैं। तो देखिए आज का मेरा बड़ा सिंपल सा ऑब्जेक्टिव है कि जब भी फेसबुक से मुझे कोई नई लीड रिसीव होती है तो automatically सेम लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं गूगल शीट की रो में। अब देखिए एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि मेरा आर्म्स मैन्युफैक्चरिंग का एक बिजनेस है और अपने इसी बिजनेस को मार्केट करने के लिए, ग्रो करने के लिए मैंने फेसबुक पे एक पेज क्रिएट करके रखा है जिसका नाम है शील्ड टेक सॉल्यूशन। आप देख सकते हैं ये हमारा एक पेज, और इसी पेज पे मैंने एक फॉर्म क्रिएट करके रखा है जो कि है लीड जेन फॉर्म।
अब जैसे कोई पर्सन उस फॉर्म को फिल करता है और एक नई लीड मुझे रिसीव होती है फेसबुक लीड एड से, तो automatically वो लीड की डिटेल्स मैं ऐड करना चाहता हूँ गूगल शीट की रो में, ताकि मैं अपने सारे लीड्स का डेटा यहाँ पे रख सकूँ और बाद में अपने डेटा को अच्छे से एनालाइज भी कर पाऊँ। तो देखिए जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी फेसबुक लीड एड्स और हमारी एक्शन एप्लीकेशन होगी Google Sheets. तो जाएंगे हम Pabbly Connect पे, सबसे पहले चूज करेंगे हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन जिसका नाम है Facebook lead ads. Facebook lead ads पे नई लीड मिलते ही इंस्टेंटली मेरा वर्कफ्लो ट्रिगर हो जाएगा, तो ट्रिगर इवेंट मेरा होगा न्यू लीड इंस्टेंट। अब जैसे कोई नई लीड मिलेगी तो वो लीड की डिटेल्स मैं कहाँ ऐड करना चाहता हूँ, वो लीड की डिटेल्स मैं ऐड करना चाहता हूँ गूगल शीट की रो में। तो जो हमारी एक्शन एप्लीकेशन होगी वो होगी Google Sheets और हमारा एक्शन इवेंट होगा ऐड न्यू रो, मतलब फेसबुक से नई लीड मिलते ही गूगल शीट में automatically एक नई रो ऐड हो जाएगी। अब देखिए Google Sheets और फेसबुक लीड एड्स दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का। तो सबसे पहले हम फेसबुक का अकाउंट को कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से, कि जैसे ही फेसबुक से कोई नई लीड हमें रिसीव हो तो automatically वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास यहाँ पे कैप्चर कर ले। तो उसके लिए हमें हमारा फेसबुक का अकाउंट कनेक्ट करना पड़ेगा Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, इसके बाद आपको जाना है ऐड न्यू कनेक्शन पे, फिर आपको क्लिक करना है connect with Facebook lead ads और देखिए हमारा ऑथराइजेशन automatically यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा क्योंकि फेसबुक का अकाउंट मेरा ऑलरेडी लॉग्ड इन था न्यू टैब पे। तो जब भी आप कोई अपना वर्कफ्लो बनाएंगे तो आपको भी ये चीज़ याद रखनी चाहिए कि आपको अपना अकाउंट न्यू टैब पे लॉगिन रखना है, तभी आपका जो अकाउंट है वो कनेक्ट हो पाएगा Pabbly Connect से। अब फेसबुक का अकाउंट कनेक्ट होने के बाद वापस जाएंगे हम Pabbly Connect पे और वो पेज और लीड जेन फॉर्म हमको यहाँ पे सिलेक्ट करना है जिसका रिस्पॉन्स हम कैप्चर करना चाहते हैं Pabbly Connect के पास। तो देखिए पेज का नेम है शील्ड टेक सॉल्यूशन और इस पेज पे जितने भी फॉर्म्स मैंने बनाए हैं वो सारे फॉर्म्स आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। आप देख सकते हैं यही था हमारे पेज का नेम। आप वही पेज यहाँ पे चूज करिएगा जिसका रिस्पॉन्स आप कैप्चर करना चाहते हैं अपने पास। इसके बाद लीड जेन फॉर्म आपको सिलेक्ट करना है। तो देखिए मैंने दो फॉर्म यहाँ पे बना के रखे हैं, एक का नाम है न्यू लीड फॉर्म और एक का नाम है लीड फॉर्म। अब इसमें से एक फॉर्म मुझे सिलेक्ट करना है जिसका रिस्पॉन्स मैं कैप्चर करना चाहता हूँ Pabbly Connect के पास। अब देखिए आप चाहें तो दोनों ऑप्शन में यहाँ पे चूज कर सकते हैं, ये वाला ऑप्शन चूज करके ऑल लीड जेन फॉर्म्स वाला ऑप्शन। इससे क्या होगा, आपने पेज पे जितने भी फॉर्म्स क्रिएट करके रखे हैं किसी एक भी फॉर्म से कोई नई लीड जनरेट होगी तो automatically आपका वर्कफ्लो ट्रिगर हो जाएगा। अगर आपने इंडिविजुअली किसी एक फॉर्म को सिलेक्ट किया तो सिर्फ उसी फॉर्म से आपका वर्कफ्लो काम करेगा और उसी फॉर्म से फिर आगे हमारी लीड जनरेट होगी और ऐड होगी गूगल शीट की रो में। तो इंडिविजुअली भी आप फॉर्म सिलेक्ट कर सकते हैं और आप चाहें तो सारे फॉर्म्स का रिस्पॉन्स भी कैप्चर कर सकते हैं Pabbly Connect के पास। तो देखिए जो मेरे फॉर्म का नेम है उसका नाम है न्यू लीड फॉर्म। ये फॉर्म मैंने यहाँ पे कर लिया सिलेक्ट। अब देखिए मैं क्लिक करूंगा save and send test request की बटन पर। जैसे मैंने save and send test request की बटन पर क्लिक किया है, आप देख सकते हैं Pabbly Connect यहाँ पे वेबहुक रिस्पॉन्स का वेट करने लग गया है और नोट में हमको बोला है कि जैसे आप save and send test request के बटन पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपको एक टेस्ट सबमिशन करना है, एक टेस्ट लीड जनरेट करनी है। तो टेस्ट लीड हम जनरेट करेंगे meta for developers पे जाके लीड एड्स टेस्टिंग टूल की मदद से। और टेस्ट लीड इसलिए हम यहाँ पे जनरेट कर रहे हैं क्योंकि मैं ये रियल टाइम में आपको करके नहीं दिखा रहा हूँ, ये सिर्फ एग्जाम्पल मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसलिए मुझे एक टेस्ट लीड जनरेट करनी पड़ेगी। तो चलता है meta for developers पे, क्लिक करते हैं माय एप्लीकेशंस पे। माय एप्लीकेशंस पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है टूल्स पे और टूल्स पे जाने के बाद आपको जाना है lead ads I T O D डीबग टूल पे। जैसे आप lead ads RTO debug tool पे क्लिक करेंगे तो लीड एड्स टेस्टिंग टूल आपके सामने यहाँ पे ओपन हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब वही पेज और फॉर्म हमको यहाँ पे सिलेक्ट करना है जिसका रिस्पॉन्स हम कैप्चर करना चाहते हैं Pabbly Connect के पास। तो देखिए जो मेरे पेज का नेम है उसका नाम था शील्ड टेक सॉल्यूशन और जो मेरे फॉर्म का नाम था उसका नाम था न्यू लीड फॉर्म। अब देखिए मैं क्लिक करूंगा प्रीव्यू फॉर्म पे तो फॉर्म हमारे सामने ओपन हो जाएगा और जैसे ही उस फॉर्म को मैं फिल करूंगा तो automatically एक नई लीड जनरेट हो जाएगी और वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा वेबहुक रिस्पॉन्स की मदद से। तो चलिए फॉर्म हम करते हैं फिल, क्लिक करते हैं प्रीव्यू फॉर्म पे। प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करते ही आप देख सकते हैं फॉर्म हमारे सामने ओपन हो चुका है। यहाँ पे लिखा है please fill the form, we will connect with you as soon as possible. तो फुल नेम हमारे लीजिए लीड का डेमो टेस्ट, ईमेल है demo at the rate Pebblitudes dot com और ये है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। अब मैं जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा और सबमिट पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे फॉर्म हमारे सामने ओपन हो चुका है और ये फॉर्म मैंने यहाँ पे फिल भी कर दिया सक्सेसफुली। और जैसे ये फॉर्म मैंने यहाँ पे फिल किया है automatically एक नई लीड जनरेट हो चुकी है और वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर ली होगी। आप देख सकते हैं नई लीड यहाँ पे जनरेट हो चुकी है। तो चलता है वापस Pabbly Connect पे और देख सकते हैं आप आपके सामने यहाँ पे हमको वेबहुक रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। ये था लीड का फुल नेम डेमो टेस्ट, ये थी लीड की मेल आईडी और ये था लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। आपके सामने अभी मैंने सारी डिटेल्स फिल करी हैं और वो सारी डिटेल्स Pabbly Connect ने अपने पास कैप्चर कर ली है। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने फेसबुक के अकाउंट को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब जैसे फेसबुक लीड एड से कोई नई लीड हमको रिसीव होगी तो automatically वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। अब सेम लीड की डिटेल्स मैं ऐड करना चाहता हूं गूगल शीट की रो में, तो गूगल का अकाउंट अब मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो जाना आपको ऐड न्यू कनेक्शन पे, फिर आपको क्लिक करना है साइन इन विद गूगल। यहाँ से चूज करना आपको अपना अकाउंट जहाँ पे आपने स्प्रेडशीट क्रिएट करके रखी है। फिर आपको ऑथराइजेशन प्रोवाइड करना है Google Sheets को Pabbly Connect से कनेक्ट करने के लिए। तो जैसे मैं अलाउ पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है और गूगल का अकाउंट कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अब अकाउंट कनेक्ट होने के बाद सबसे पहले हमको चूज करनी है हमारी स्प्रेडशीट कि किस पर्टिकुलर स्प्रेडशीट में आप सारे लीड्स की डिटेल्स ऐड करना चाहते हैं। तो देखिए जो मेरी स्प्रेडशीट का नेम है उसका नाम है फेसबुक लीड्स डेटा। तो मैं जाऊंगा Pabbly Connect पे, चूज करूंगा अपनी स्प्रेडशीट फेसबुक लीड्स डेटा और जैसी ये स्प्रेडशीट मैंने यहाँ पे सिलेक्ट करी है, जो भी कॉलम्स मैंने बनाए थे अपनी स्प्रेडशीट में, ये सारे कॉलम्स Pabbly Connect ने अपने पास कैप्चर कर लिए होंगे। आप देख सकते हैं सारे कॉलम्स यहाँ पे आ चुके हैं और शीट भी हमारे सिस्टम ने automatically डिटेक्ट कर ली है क्योंकि ये की शीट मैंने यहाँ पे क्रिएट करके रखी थी। आप देख सकते हैं full name, email, contact number, ये सारी फील्ड्स यहाँ पे आ चुकी है। अब वन बाय वन करके ये फील्ड्स हम यहाँ पे करेंगे फिल और ये हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला था हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब फेसबुक लीड एड से, उसी रिस्पॉन्स का यूज मैं यहाँ पे कर लूंगा, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग।
तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है, जैसे आप इस फील्ड पे क्लिक करेंगे तो फेसबुक लीड एड्स जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी, जो कि हमारी प्रीवियस स्टेप थी, वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था आपके ट्रिगर एप्लीकेशन से वो पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो ये था लीड का फुल नेम, इसको मैंने यहाँ पे कर दिया मैप कुछ इस तरीके से। इसी तरीके से जो लीड की मेल आईडी थी वो भी मैंने यहाँ पे कर दी है मैप, और इसी तरीके से जो लीड का कॉन्टैक्ट नंबर था वो भी मैंने यहाँ पे कर दिया है मैप। अब आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि मैपिंग का मतलब क्या होता है और इसका यूज मैंने यहाँ पे क्यों किया। तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है क्योंकि जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है डेटा automatically न्यू डेटा से चेंज हो जाएगा। आसान भाषा में मैं आपको समझाऊं तो जब भी फेसबुक से कोई नई लीड आपको रिसीव होगी तो automatically जो नई लीड आपको मिली है उसका जो नेम है, ईमेल है, कॉन्टैक्ट नंबर है, वो सारी डिटेल्स अपने आप यहाँ पे आके अपडेट हो जाएंगी। अपने आप हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा और सेम डिटेल्स automatically जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। आपको कोई भी मैनुअल वर्क करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर यहाँ पे मैं ये डेटा कुछ इस तरीके से मतलब मैनुअली टाइप कर देता तो फिर हमारा automation काम नहीं करता, क्योंकि ये डेटा हमेशा रहता स्टैटिक या परमानेंट, फिर हमारा वर्कफ्लो भी काम नहीं करता, ना तो हमारा automation काम करता। इसलिए मैपिंग करना होती है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी प्रोसेस। अब देखिए जैसे मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा, automatically ये डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स भी रिसीव हो चुका है, इसका मतलब ये डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो चुकी है गूगल शीट की रो में। तो चलते हैं हम हमारी गूगल शीट पे और देखिए सारी लीड्स की डिटेल्स यहाँ पे आके ऐड हो चुकी हैं। ये था लीड का फुल नेम डेमो टेस्ट, ये थी लीड की मेल आईडी और ये था लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। इसका मतलब जो automation हमने बनाया है Pabbly Connect पे वो सही से काम कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने पूरा automation बना दिया है जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। जैसे फेसबुक से कोई नई लीड आपको रिसीव होगी तो automatically वो लीड्स की डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.